diabetes के मरीज एक और गलतफहमी का शिकार होते हैं कि diabetes के मरीज के लिए सब शक्कर खराब हैं। देखिए, कई तरह की शक्कर नेचर में होती हैं। जो हम शक्कर खाते हैं उसे हम sucrose कहते हैं, शक्कर शक्कर sucrose, जो कि हमने पहले जिक्र किया एक इमारत की तरह है और glucose उसकी ईंट है। पर और तरह की भी शक्कर होती है, जैसे कि दूध में lactose होती है, जैसे कि फलों में fructose होती है, और वे शक्कर हमारी बॉडी के लिए अच्छी हैं क्योंकि वे धीरे धीरे टूटती हैं हमारे पेट में जब हम उनको खाते हैं और धीरे धीरे एब्जॉर्ब होती हैं, तो वे अच्छी शक्कर हैं। इसके अलावा चावल और आलू वगैरह में स्टार्च होता है, जो कि एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है, जो भी glucose के मॉलिक्यूल के मिलने से बनता है, glucose के कणों से मिलने से बनता है। उसको जो शक्कर उससे रिलीज़ होती है उसको एब्जॉर्ब होने में, उसको हमारे खून में जाने में कई घंटे लगते हैं, दो घंटे तीन घंटे लगते हैं, तो धीरे धीरे एब्जॉर्ब होती है, तो वह शक्कर अच्छी है। मैं यहाँ यह नहीं कह रहा कि आप खूब सारे चावल खाएं, खूब सारा जो है आलू वगैरह खाएं, नहीं, पर मैं ये कह रहा हूँ कि इन सब चीज़ों में भी शक्कर होती है। दूध में शक्कर है, फलों में शक्कर है, चावल में एक तरह की शक्कर है, जो आलू है उसमें एक तरह की शक्कर के ही मॉलिक्यूल्स हैं। तो सब शक्कर diabetes के मरीज के लिए ख़राब नहीं होती। जब किसी इंसान की शक्कर खून में कम हो गई है तो उसको glucose या sucrose देकर उसकी जान बचाई जाती है। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, अहम बात यह है कि आपको समझना है कि इन सब शक्करों का और हमारे खून में शक्कर का क्या संबंध है, ताकि आप रोज़मर्रा के तौर पर अपनी डाइट को, अपने खान पान को, अपनी एक्सरसाइज को, अपनी लाइफस्टाइल को मैनेज कर सकें कि न आपकी शक्कर बहुत कम जाए, न आपकी शक्कर बहुत ज़्यादा हो। तो सभी शक्कर हमारे लिए diabetes के पेशेंट के लिए ज़रूरी नहीं कि ख़राब ही हों।